इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Dexolac Hi-Kal Powder 24 महीने तक के बच्चों के लिए शिशु के दूध का विकल्प है। इसमें न्यूक्लियोटाइड्स, टॉरिन, विटामिन, खनिज, एंटीऑक्सीडेंट, एल कार्निटाइन जैसे आवश्यक पोषक तत्व होते हैं। मजबूत हड्डियों के निर्माण में मदद करने के लिए कैल्शियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम और विटामिन डी जैसे पोषक तत्व शामिल हैं। इसमें nucleotides, vitamin A, C, E, D, selenium, zinc, iron जैसे पोषक तत्व भी शामिल हैं, जो प्रतिरक्षा समारोह का समर्थन करने में मदद करते हैं। विशेष रूप से भारतीय शिशुओं के लिए डिज़ाइन किया गया सूत्र में शारीरिक विकास का समर्थन करने के लिए अच्छी मात्रा में ऊर्जा और प्रोटीन होता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, Dexolac Hi-Kal इन्फेंट फॉर्मूला 24 महीने तक के बच्चों के लिए शिशु के दूध का विकल्प है। दो, Dexolac Hi-Kal में न्यूक्लियोटाइड्स, टॉरिन, विटामिन, खनिज, एंटीऑक्सीडेंट, एल कार्निटाइन जैसे आवश्यक पोषक तत्व होते हैं। तीन, मजबूत हड्डियों के निर्माण में सहायता के लिए कैल्शियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम और विटामिन डी जैसे पोषक तत्व शामिल हैं। चार, इसमें nucleotides, vitamin A, C, E, D, selenium, zinc, iron जैसे पोषक तत्व शामिल हैं, जो प्रतिरक्षा कार्य को समर्थन देने में मदद करते हैं। पाँच, अच्छी मात्रा में ऊर्जा यानी कि वन किलो कैलोरी एक मिली और प्रोटीन यानी कि 2.6 ग्राम 100 मिली होता है, जो शारीरिक विकास में मदद करता है। छह, आवश्यक सूचना, मां का दूध आपके बच्चे के लिए सर्वोत्तम है। सात, डेनोन की सहायक company Nutricia international private limited द्वारा विकसित डेक्सोलैक पिछले 30 वर्षों से बाजार में उपलब्ध है, जो शिशुओं को उनके जीवन के बढ़ते चरण में सर्वोत्तम पोषण प्रदान करता है। डेक्सोलैक विशेष शिशु फॉर्मूला की एक श्रृंखला प्रदान करता है। आठ, चारा तैयार करने से पहले हाथों को अच्छी तरह धो लें। नौ, दस मिनट के लिए पानी में उबालकर दूध पिलाने के कटोरे और चम्मच को कीटाणु रहित करें। दस, पीने के पानी को पाँच मिनट तक उबालें और गुनगुना होने तक छोड़ दें। ग्यारह, फीडिंग टेबल के अनुसार सही मात्रा में गुनगुना पानी डालें। बारह, फीडिंग टेबल से परामर्श करें और फीडिंग बाउल में शिशु के वजन के अनुसार सही संख्या में स्कूप्स डालें। इस टिन के स्कूप का ही उपयोग करें। तेरह, पाउडर घुलने तक अच्छी तरह हिलाएं। चौदह, नोट, दूध पिलाते समय बच्चे को हमेशा पकड़ कर रखें। बच्चे को लावारिस छोड़ने से दम घुट सकता है। पंद्रह, पैक खोलने के बाद सामग्री को तुरंत एक खाली, साफ और सूखे एयरटाइट कंटेनर में ट्रांसफर कर देना चाहिए।
सोलह। प्रत्येक उपयोग के बाद टिन को कसकर बंद करें और ठंडे, सूखे स्थान पर रखें। सत्रह। सुनिश्चित करें कि संलग्न स्कूप उपयोग से पहले अच्छी तरह से धोया और सुखाया गया है। अठारह। खोलने के बाद तीन सप्ताह या समाप्ति तिथि, जो भी पहले हो, के भीतर सामग्री का उपयोग करें। उन्नीस। उपयोग करने से पहले लेबल को ध्यान से पढ़ें। बीस। सीधे धूप से दूर ठंडी और सूखी जगह पर स्टोर करें। इक्कीस। बच्चों की पहुंच से दूर रखें। बाईस। कच्चा पानी बिना कीटाणु रहित कटोरी और चम्मच या गलत मात्रा में मिलाने से शिशु के स्वास्थ्य को खतरा हो सकता है। तेईस। एक बार में एक ही फीड तैयार करें। तैयार फीड का तुरंत उपयोग करें, यानी कि आधे घंटे के भीतर, अन्यथा माइक्रोबियल गिरावट शुरू हो सकती है। चौबीस। अप्रयुक्त फीड त्यागें। पच्चीस। शिशु दुग्ध विकल्प का उपयोग केवल स्वास्थ्य कार्यकर्ता की सलाह पर ही करना चाहिए क्योंकि इसके उपयोग की आवश्यकता और इसके उपयोग की उचित विधि है। छब्बीस। शिशु के दूध के विकल्प की सावधानी पूर्वक और स्वच्छ तैयारी स्वास्थ्य के लिए सबसे आवश्यक है। सत्ताईस। निर्देशित से अधिक स्कूप का उपयोग न करें क्योंकि केंद्रित फीड आपके शिशु को आवश्यक पानी प्रदान नहीं करेगा। अट्ठाईस। बताए गए स्कूप से कम स्कूप का उपयोग न करें क्योंकि पतला फीड आपके शिशुओं को पर्याप्त पोषक तत्व प्रदान नहीं करेगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।